हालो फ्रेंड्स गूड मॉर्निंग आज हम पढ़ेंगे हमारा जो टोपिक चल रहा था केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ यानि की देनिक जीवन में रसायन और उसमें हम लोग पढ़ रहे थे एसिड के बारे में फिर हम लोग पढ़ रहे थे बेस के बारे में और फिर हम लोग ने पढ़ा टाइप ओफ एसिड फिर हम लोग ने पढ़ा टाइप ओफ बेसेज और फिर हम लोग ने देखे थे कि कुछ ऐसे एसिड जिनका हमारे डेली लाइत में क्या यूस्पल होता हैं कि तरीके से वो हमारी यूसफुल होता है कुछ बेस जिनका हमारी डेरी लाइप में क्या यूस होता है तो उसीयर को हम आगे देख रहे हैं एसिड और बेस और उसके आगे गर टोपिक है वह साल या Dub tu वैसे तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि salt क्या होते हैं जब हमने acid और base की अभिक्रिया देखी थी, reaction देखी थी तब मैंने आपको बता था कि अमल शार से अभिक्रिया करके लवान और जल का निर्मान करते हैं इसे प्रकार से जब हम लोग उने base के बारे में बढ़ा था, शार के बारे में बढ़ा था, तब हम लोग उने क्या देखा था, कि शार अमले के साथ, यानि कि base acid के साथ reaction करके क्या बनाता है, salt और water का निर्मान करता है, तो इसे को हम लोग detail में देखेंगे, कि salt का formation कैसे होता है, ये कि type की reaction होती है, और फिर हम लोग ये देखेंग कि salt के कौन-कौन से type हो सकते हैं, और फिर last में हम देखेंगे कि कुछ ऐसे salt जिनका क्या-क्या use होता है, तो सबसे पहले हम देखेंगे salt की परिवार सा, तो लवन, salt, तो simple सा है, पहले हम लोग पढ़ चुके हैं, तो हम direct लिखेंगे इसको, अम लोगे शार, अमलवे शार, आपस में, उदासीनिकरण अभिक्रिया द्वारा, उदासीनिकरण अभिक्रिया द्वारा, उदासीनिकरण अभिक्रिया द्वारा, लवन वे, जल का निर्मान करते हैं, अब इसकी reaction हम लिख सकते हैं जैसे acid है यह base से reaction करेगा और बना लेगा लवन यानि कि salt plus water यह तो हो गई कि salt का formation कैसे होता है अब exam में कभी कबार यह पूछ लिया जाता है कि उदासिनी करण अभिक्रिया किस प्रकार की अभिक्रिया है तो friends उस्मा के उत्सर्जन और आउस्शोशन के आधार पर अभिक्रिया को हम लोग दो भागों में रिवाइट करते हैं एक होती है उस्मा सोसी अभिक्रिया यानि कि endothermik reaction और दूसरी होती है exothermik यानि कि उस्मा शेपी reaction जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि उस्मा शोसी यानि कि अभिक्रिया जिनने हमें complete करवाने के लिए उस्मा की जरौत पड़ती है यानि कि हमें बहार से उसको क्या करने पड़ते हैं उस्मा देनी पड़ती है और उस्मा शेपी का मतलब यह है कि कुछ अभिक्रिया ऐसी होती है जिनमें reactants आपस में reaction करके उस्मा का क्या करते है उस्मा करते है तो इसी से हमें पता चल रहा है उस्मा शेपी शेपी मतलब उस्मा का बहार निकलना तो यहाँ पर यदि हम उदासी निकरन अभिक्रिया की बात करें तो उदासी निकरन अभिक्रिया जो है यह एक प्रकार की उश्मा शेपी अभिक्रिया है उदासी निकरण अभिक्रिया उदासी निकरण अभिक्रिया जो है यह उश्मा शेपी अभिक्रिया है यानि कि एक्जो थर्मिक रियक्षन अब ये बात हो गई कि अभिक्रिया का प्रकार कौन सा है उचमा शेपी है अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि salt किस-किस type का होता है और वो किस प्रकार के acid और best से मिलकर बनना हुआ होता है तो इसके लिए हमें पहले ये पता होना चाहिए कि acid के type जिसमें strong acids कौन कौन से है फिर हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि strong bases कौन कौन से है और weak base कौन कौन से है इसी आधार पर यदि हमें ये पहले से पता है तो salt के type हमें आसानी से समझ में आ जाएंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे लवण के प्रकार, टाइप्स ओफ सॉल्ट, अब जनरली हम सॉल्ट को तीन प्रकार से विवजित कर सकते हैं, उसमें सबसे पहला हो जाएगा, सामान्य लवण, सामान्य लवण, चनरल सॉल्ट, इसी परकार से दूसरा हो जाएगा हमारा, अमली लवण, एसिडिक सॉल्ट, और फिर थर्ड हमारा हो जाएगा, शारी लवण, बेसिक सॉल्ट बोल सकते हैं, यह इसको अलकेलाइन सॉल्ट भी बोल सकते हैं, जैसे हम लोग बोलते हैं ना, शारी दाटू तो इसके लिए पन क्या वर्ड यूज करते हैं, तो इसी परकार से जो शारी लवण हैं, इसके लिए हम लोग अलकेलाइन साल्ट भी बोल सकते हैं, अब simple सा है सामाइने लवन जब कोई ऐसा लवन जो प्रबल अमल और प्रबल शार्ट से मिलकर बना हुआ होगा यानि कि strong acid और strong base से मिलकर बना हुआ होगा तो वो दोनों आपस में एक दूसरे के effect को क्या कर देंगे? neutral कर देंगे, उदासिन कर देंगे तो उस condition में effect पूरी तरके से खतम हो जाएगा और उसकी pH क्या आजाएगी? 7 आजाएगी तो इस प्रकार के लवन को हम लोग क्या बोलते हैं? सामाइने लवन बोलते हैं इसी प्रकार से दूर्बल अमल और दूर्बल शार्ट से बने लवन भी किस लवन की केटेगरी में आते हैं? सामाइने लवन की केटेगरी में आते हैं और उनकी pH भी कितनी होती है? 7 होती है तो यहाँ प्रकार अमलिक सकते हैं प्रबल अमलिक प्रबल अमलिक वे प्रबल शार्ट से बने लवन यहां पर इसके उदाने ले सकते हैं अब आपको यहां पर यह पता होना चाहिए कि strong acid कौन कौन से है और strong base कौन कौन से है तो यदि हम बात करें strong acid की तो मैंने आपको 4-5 example बताये थे हैं जैसे कि HCl है यह अपना क्या है hydrochloric acid है इसी तरीके से हम लोग बात करें sodium hydroxide की न ओच की तो यह क्या है एक strong base है जब इनके अभिक्या करेंगे तो मैं आपको बताये था दोनुमें क्या होता है प्लस माइनस आयन होते हैं प्लस वाला माइनस के साथ reaction करता है माइनस वाला प्लस के साथ reaction करता है इस परकार होस से क्या बन जाएगा एस तो बन जाएगा और एने जो है यह cl के साथ अभिक्या करके sodium chloride जिसको अपन सामाईने लवन भी बोलते हैं इसका निर्माण कर लेगा इस तरीके से हम और उदान लिख सकते हैं जैसे मैंने लिखा S2SO4 यह एक strong acid है इसे तरीके से मैंने ले लिए KOH यानि कि potassium hydroxide यह एक प्रबल शार है और यहां पर वही वाला हमेशा ध्यान रखना कि acid और base में H और OH आइन अभिक्रिया करके क्या बना लेते हैं water बना लेते हैं और बाकी जो आइन बचे वे रेते हैं यह अभिक्रिया करक लवन बना लेते हैं तो पहला तो यह हो गया प्रबल अमल और प्रबल शार से बने हुए लवन दूर्बल अमल यानि कि वीक एसिड वे दूर्बल शार से बने लवन अ कि अब मैंने आपको क्या बताया कि सोल्ट में आपको ज़्यादा रटने की आशक्ता नहीं है या अलक से यांद रखने की जरूद नहीं है यदि हमें ये पता है कि strong acid कौन से है, strong base कौन से है तो और अपने को ये पता है कि weak base कौन से है और weak acid कौन से है तो हमें soul समझने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है तो जैसे मैंने कोई भी एक यहाँ पर weak acid ले लिया, जैसे मैंने आपको उदान लिखवाए था acetic acid, CS3COOH और एक दुर्बल शार ले लिया, जैसे दुर्बल शार में मैं आपको उदान बता दू, ammonium hydroxide तो यहाँ पर वही वाली condition H or OH आपस मैं अभिक्रा करके H2O बना लेंगे और बाकी बचेवे आइन जो हैं, CS3COOH और यहाँ पर ammonium आइन बचावा हैं, तो यहाँ पर यह बना लेंगे ammonium acetate तो यहाँ पर इसका नाम हो जाएगा ammonium acetate अब हमें यह पता है कि जब यह दोनू के effect को पूरी तरीके से almost क्या करते हैं, दोनू ही strong और दोनू weak होने की condition में एक दूसरे के effect को क्या कर देंगे, समाप्त कर देंगे, तो इनकी pH क्या हो जाएगी, लगबग साथ हो जाएगी, तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि ऐसे salt की pH almost कितनी होगी, साथ होगी, तो यह होगी हमारा पहला सामाइने लवण, अब दूसरे लवण की बात करते हैं, अमली लवण, acidic salt, अब यहाँ पर common sense लगाने वाली बात है, हम बोल रहे हैं कि अमली ये salt, इसका मतलब क्या है, कि इसमें acid का effect जादा होगा, तब ही salt कैसा होगा acidic होगा, इसका मतलब ये हैं कि जब हम Preble Acid की अभिक्रिया दूर्बल शार से करवाएंगे, यानि कि strong acid लेंगे और weak base लेंगे, तब वहाँ पर किसका effect जो होगा, acid का effect जो होगा, तो उस condition में जो salt बनेगा, उसको हम लोग क्या बोल देंगे, acidic salt बोल देंगे, तो यहाँ पर अम लिकेंगे, प्रबल अमल, प्रबल अमल, strong acid वे दूर्बल शार से बने लवाण, दूर्बल शार यानि कि weak base से बने लवाण, अब यहाँ पर कोई भी एक strong acid ले लेंगे, और weak base ले लेंगे, जैसे हुदारण की बात करें, तो strong acid में हम लोग ले सकता है, HNO3, इसका नाव होता है, nitric acid, और यहाँ पर दूर्बल शार में, जैसे हमने ले लिया, NH4OH, तो यहाँ पर HOH, उसे तरके से अभी किरा करके क्या बना लेंगे, water बना लेंगे, H2O, और साथ में यह जो आइन बच्चे हुए है, NO3 और NH4+, यानि कि ammonium आइन और nitrate आइन, तो यह क्या बना लेंगे, ammonium nitrate का निर्मान कर लेंगे, ammonium nitrate अब यह भी बात करें, कि इसका pH क्या होगा, तो हम लोग जानते हैं, कि जब भी acidic effect होगा, तो उसका pH जो होगा, वो साथ से क्या होगा, कम होगा, तो मैंने आपको pH, scale भी पढ़ाय था, Sorensen का, उससे भी आपको समझ में आ रहा होगा, तो यहाँ पर pH जो है, यह क्या हो जाएगा, less than 7, यानि कि 7 से कम, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, या फिर pH less than 7, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, फिर last हमारा salt की बात करें, तो शारी लवन, alkaline salt, तो जैसा मैंने बताया, कि जिसका effect ज़्यादा होगा, यानि कि जो strong होगा, salt वैसा ही effect शो करेगा, क्यानि कि इसका मतलब यह है कि यहाँ पर हम जो acid लेंगे, वो तो क्या लेंगे, weak लेंगे, तो दुर्बल अमल, दुर्बल अमल, वै, weak acid, वै, प्रबल शार्ट से बने लवन, strong base से बने लवन, अब इसमें भी मैंने आपको वही बताया, कि आपको acid के नाम बता होने चाहिए, जैसे कि हमने weak acid ले लिया, acetic acid, CS3COOH, मैं यहाँ पर generally acid और base के नाम नहीं लिख रही हूँ, मैं अगर आपको किसी को समझ में नहीं आ रहा होगा, तो साग बिख से नाम भी बोल रहे हूँ हूँ, प्रॉंग बेस है तो यहां पर एक उदान ले लिया मैंने तो यहां पर वही वाली कंडिशन हो और बन जाएगा और बाकी बचे हुए इसको हम बोलते हैं सोडियम एसिटेट और यहां पर मैंने नाम नहीं लिखे वह मैं नाम लिख देते हूँ यह है सोडियम क्लोराइड सोडियम क्लोराइड इसी तरीके से केटो एसोफोर को बोलते हैं पोटेशन सलफेट अब यहां पर समझने वाली बात है आपको यह एक्जाम पर सरटने नहीं है क्योंकि यहां पर मैंने एक एक उदान लिखवाया है दो उदान लिखवाया है किसी में तो यहां से एक्जाम में जो क्वेशन पूछा जाता है वो यह नहीं पूछा जाएगा कि इस अमल की अभिकिरा इस बेस के साथ करवाने पर कौन सा लवन बनेगा एक्जाम में जो क्वेशन पूछा जाता है वो यह पूछा जाता है आपको सॉल्ट का नाम दिया हुआ होता है लाइन के अंदर और यह पूछा जाता है कि यह सॉल्ट या तो किस एसिड और बेस से बना हुआ है या फिर आपसे यह पूछा जाएगा कि यह जो सॉल्ट है आइसजन पूछा हुआ था एक सोल्ट रिया हुआ था कि निम्लिकट में से अमली लवन कौंसा है तो वहां पर आपको यह चेक करना होगा कि अमली है इसका मतलब हमें यह देखना है कि उसमें एसा इसे पतार पर हमें तो हमें यह पता हैं कि कुछ एसे ओर कौन सा वीक बेस हैं तो यहां पर हमारे जो ताइप अशॉल्ट हैं वो कंपलीट होते हैं अब इसके अंदर हम देखेंगे कि कुछ ऐसे सोल्ट जिनका जिस तरविए आपके सेम ने देखा था कि कुछ ऐसे जिनका क्या यूज होता है इसी तरके से कुछ शार ऐसे थे जिनका क्या यूज होता है इसी तरके से हम यह देखेंगे कि कुछ लवण कौन से है ऐसे जिनका हमारे डेली लाइट में यूज होता है तो नेक्स हम लगाएंगे हेडिंग तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं यूजेज ओफ सम इम्पोर्टेंट सॉल्ट और इसमें दो-तिन सॉल्ट है जिनके बरे में आपको ध्यान रखना है और वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो किसी भी एक्जाम में यहाँ से क्वेशन पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है तो पहला सॉल्ट का नाम है NACL सोडियम क्लोराइड आपको यहाँ पर फॉर्मूला भी पता होना चाहिए और उसको क्या बोलते हैं यह नाम भी पता होना चाहिए क्योंकि एक्जामिनर आपको दोनु में से कुछ भी दे सकता है तो पहला होगे अपना सोडियम क्लोराइड जैसे कि मैं आपको पहला ही खुदारन बता है था NACL और NAH के अपकरिया से बनावा सोल्ट NACL है और इसको हम बोलते हैं साधारा नमक साधारा नमक NACL ही होता है और खाने में हम लोग NACL का यूज़ करते हैं तो खाने में उप्योग फिर दूसरे सोल्ट की बात करें तो दूसरे सोल्ट हो जाएगा फिर हमारा दूसरे सोल्ट हो जाएगा N2CO3.10H2O इसको हम बोलते हैं Sodium Carbonate Sodium Carbonate और इस Sodium Carbonate का यूज़ जो है वो कपड़े दोने में किया जाता है इसलिए इसको बोला जाता है दावन सोडा तो ये हो जाएगा सामाने नाम दावन सोडा हो जाएगा और कप्रे दोने में इसका यूज किया जाता है यहां से तो question ये भी पूछा जाता है कि दावन सोड़े का सुत्र कौन सा होगा तो आपको sodium carbonate याद रगना है Na2CO3.10H2O तो दावन सोड़ा और कप्रे दोने में यूज उप्योग अब नेक्स्ट सोल्ट की बात करें तो नेक्स्ट सोल्ट हमारा हो जाएगा NaHCO3 और इसका नाम होता है sodium bicarbonate sodium bicarbonate और जिससे हमने बोला था कि Na2CO3 sodium carbonate इसका यूज कहां पर हो रहा था कप्रे दोने में इसका यूज हो रहा था और जनरली हम लोग जो गरू में खाने में सोडा यूज करते हैं फूलाने के लिए किसी भी चीज को तो उस सोडे को पन क्या बोलते हैं sodium bicarbonate बोलते हैं तो खाने का सोडा बोला जाता है इसको खाने का सोडा फ्रेंड्स ये ऐसे उदारण है जो जहां से ही question हर बार आने की संभावना रहती है और जैसे कि मैंने आपको बताए था latest ही SCF का जो forever UK के अंदर जनरल GK का paper हुआ था GK और science वाला तो उसमें यहां से question पूचा हुआ था एक salt दिया हुआ था और उसमें यह पूचा हुआ था कि निम्नलिकित में से कौन सा acidic salt होगा और मैं एक छोटा से वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं आपको यह बताऊंगी कि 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 तरीके से उस exam के अंदर question पूचे हुए थे तो आज ही class को हम लोग यहीं पर समप्त करेंगे दन्यवाद friends